Hi guys, welcome to my channel A S medico. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे levocetirizine टैबलेट के बारे में बात करेंगे। इस टैबलेट का उपयोग कब करते हैं, किस कंडीशन में ये टैबलेट हमें लेनी चाहिए, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, कितनी डोज में हम ये टैबलेट लेते हैं और टैबलेट लेने का क्या तरीका होता है, किन लोगों को हम levocetirizine टैबलेट नहीं दे सकते, मेडिकल स्टोर पर लियोसिट्राजिन किस नाम से मिलती है, ओवरडोज होने पर हमें क्या करना चाहिए, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि levocetirizine टैबलेट एक एंटी एलर्जिकल ड्रग्स होता है। जब हमारी बॉडी के अंदर हिस्टामिन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, अब ये हिस्टामिन क्या होता है, हिस्टामिन एक प्रकार का एंजाइम होता है। जब ये हमारी बॉडी के अंदर ज़्यादा हो जाता है तो स्किन के ऊपर खुजली चलने लगती है, छोटी-छोटी फुंसियाँ होने लगती है, तो उस कंडीशन में हम levocetirizine टैबलेट लेते हैं। levocetirizine टैबलेट क्या काम करती है, बॉडी के अंदर जो रिसेप्टर होते हैं जो हिस्टामिन बनाते हैं, ये लियोसिट्राजिन उसको ब्लॉक कर देती है, बंद कर देती है और हिस्टामिन बनना बंद हो जाएगा तो एलर्जी चलना बंद हो जाती है। तो उस कंडीशन में हम levocetirizine टैबलेट देते हैं। अब हम बात करेंगे levocetirizine टैबलेट का उपयोग कब करते हैं। जैसे आपको जुकाम हो गई और आपकी नाक बह रही है, उस कंडीशन में आप levocetirizine टैबलेट ले सकते हो। यदि आपकी आंखों से पानी आता है, आंसू आता है, उस कंडीशन में आप levocetirizine टैबलेट ले सकते हो। यदि आपको कोई ततैया मधुमक्खी काट जाती है तो उस कंडीशन में आप levocetirizine टैबलेट ले सकते हो। अब हम बात करेंगे यदि आप levocetirizine टैबलेट ज़्यादा यूज़ करते हो तो आपकी बॉडी में क्या साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं, जैसे फीवर, डायरिया, पेट में दर्द होना, आपका माउथ होता है, मुंह होता है, ये ड्राई हो जाता है, ये इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। अब हम बात करेंगे levocetirizine टैबलेट हमें कितनी डोज में लेनी चाहिए। 5 mg और 10 mg, आप इतनी डोज में levocetirizine टैबलेट ले सकते हो। अब हम बात करेंगे यदि आप levocetirizine टैबलेट ज़्यादा डोज में ले लेते हो, ओवर डोज हो जाती है, तो आपकी बॉडी के अंदर क्या साइड इफ़ेक्ट आते हैं, क्या लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे सिर में दर्द होना, पेट में दर्द होना, उल्टी आना, सांस लेने में तकलीफ होना, हाथ पैर धूजना, ऐसे साइड इफ़ेक्ट आपकी बॉडी में नज़र आते हैं। इस कंडीशन में आप तुरंत डॉक्टर के पास जाके ट्रीटमेंट लो। अब हम बात करेंगे किन लोगों के अंदर levocetirizine टैबलेट हम नहीं दे सकते। यदि आप कोई पेशेंट आता है, उससे उसकी पास्ट हिस्ट्री पूछो, उसके बाद ही आप उसको levocetirizine टैबलेट दो। जैसे इनलार्जमेंट प्रोस्टेट ग्लैंड, जो मेल होते हैं उनकी जो प्रोस्टेट ग्लैंड होती है उनके अंदर कोई कैंसर तो नहीं है, किडनी फेलियर तो नहीं है। जो लोग अल्कोहल, दारू, सिगरेट पीते हैं उन लोगों को नहीं देना चाहिए। यदि किसी पेशेंट की डायबिटीज़ है, मधुमेह रोग है, उस कंडीशन में हम उसको नहीं दे सकते।
जो महिला अपने बच्चों को दूध पिलाती है उन महिलाओं को भी हम ये levocetirizine टैबलेट नहीं दे सकते। यदि कोई लेडी प्रेग्नेंट है, उसका पहला मंथ या तीसरा मंथ चल रहा है, तो उस कंडीशन में भी हम ये टैबलेट नहीं दे सकते। आपके पास कोई भी पेशेंट आए, उसे पूछना है, उसकी पास्ट हिस्ट्री पूछना है, उसके बाद ही आप उसको टैबलेट दो। बिना डॉक्टर की सलाह पे आप ये टैबलेट नहीं लेना चाहिए। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए thank you so much.